नमोस्तु गुरुदेव गुरुदेव आप इसे कौन से मंतर की जाप करते हो जो आप एक बार किसी चीज को पढ़ लेते हो तो उसको अपने सिस्टम में सेफ कर लेते हो देखे पहली बात तो एक बार पढ़ने में सेफ होता है ऐसा कहना ठीक नहीं है मैं किसी को ना तो मंतर का जाप करता हो ना किसी को बार बार पढ़ता हो मैं ध्यान से सुनता हो और ध्यान से पढ़ता हो पढ़ता नहीं स्कैन करता हो और सुनता नहीं फीड करता हो आप लोग क्या करते हैं ध्यान से सुनते नहीं ध्यान से पढ़ते नहीं रटने की कोशिश करते हैं हमारा ये अलभाव बताता है किसी भी बात को आप ध्यान पुरुबख सुनोगे तो वो आप पर आपके मानस पटल पर अंकित होगी और ये च्छमता आप लोगों के पास भी है एक बार कोई बोलता आपको वो भी याद हो शकता है होता है की नहीं होता बोलो एक बार सुनके याद होता है की नहीं होता है होता है तो हमें में और तुम में क्या अंतर है एक बार सुनने में याद होता है की नहीं होता है तुम लोगों को यह बोलो बोलो capability है की नहीं तुम्हारे पास एक बार सुनकर याद हुआ ना बोलो थोड़ा जोर से एक ही बार सुना ना तो हम में तुम में क्या आंतर क्या हुआ आपने गाली ध्यान से सुना इसले याद हुआ अगर गाली दे रहा और आपका ध्यान उधर उधर हो तो थोड़ी याद रहेगा तब मैं आपसे केवल इतना कहता हूँ जैसे गाली ध्यान से सुनते हो ना उसकी जगा अच्छी बाते ध्यान से सुनना सुरू कर दो काम की बाते ध्यान से सुनना सुरू कर दो सब याद हो जाए आप काम की बातों पर ध्यान नहीं देते और बिना काम की बातों से ध्यान नहीं हटाते एक मूवी देख के आते हो पूरी स्टोरी आके सुना देते हो बोलो तो मेमोरी तो तुमारे पास भी है पर सब में कचरा भर रखा है उस कचरे को बहा निकालो काम की बातों को रखो समझ गया है इसी तरह पढ़ते समय यदि आप ध्यान पुरवक पढ़ोगे तो आपको सब बाते याद हो जाएगी उस सब्द को मत पढ़िए अक्षर को मत पढ़िए उसके चित्र को अपने माइंड में अंकित कर लिजे तो फिर आप उसे भूलोगे